मेरा काई मेरा हलो गुड मॉर्निंग कैसे हैं आप लोग उमीद करती हूं कि आप लोग अच्छे होंगे मज़े में होंगे और मस्त होंगे आज का ब्लोग मैं अपने कीचेन के बालकॉनी से शुरू कर रही हूं और आज मैं अपना डॉक्मेंट से सब बनवाने जा रहे हूं एड्रेस प्रूफ के लिए क्योंकि प्रिव्यू वीडियो में आप लोग देखे होंगे कि मैं नए घर में शिफ्ट की हूं तो एड्रेस प्रूफ के लिए कुछ भी नहीं है मेरे पास अभी तो आज जा रही हूं मैं करने क्योंकि यूटूब में मुझे तो कागज सब यह सब समीख करना पड़ेगा और बैंक में भी एड्रेस चेंज करना पड़ेगा सब जगह चेंज करना पड़ेगा तो मैं आज जा रही हूं कागज का पूरा काम पूरा करने काम देखिए आज चाइब लगाए गुड मोरें काले दिखाई दे रहा है तो क्या हुआ दिल वाले हैं अच्छा हम तेरे तेरे चाने वाले हैं अब चाय पिला ये तियार होई है चलिए आपका डॉक्मेंट सब ठीक करवा दूं क्योंकि ये पेपर तो हो साधी यूटूब में भी देना करेंगा तो पहले चाहिए तो पहले चाहिए तो आपकी ड्यूटी है रिटार्मेंट के बाद ये अच्छी ड्यूटी लग देए जा रहे हैं बेटा जी और देखिए आज मेरा शोना लग रहा है एक दो खोब अध्या लेट काफी लेट हो गया है और एक चीज और दिखा रहे हैं छुट्टी का लुफ्त कैसे उठाया जाता है देखिए अच्छा सो गया आज नहीं तो कम्बल के अंदर फोन चालू रहता है जानते हैं अब आपको एक राज की बाता हूं इनका अगर कुछ गुम हो जाता है नहीं मिलता है तो यह एक गांट बाती है सब्सक्राइब करने काम करने काम करने मेंज की बैंक का काम करने और एड्रेस चेंज करवाने सब तो चलिए मिलते हैं बैंक में तो खर नहीं लोगो पाएगा बैंक आ गया है काम तो हो गया और बस चलते हैं अब घर एक और काम बाकी है बहुत टाइम लग गया एड्रेस चेंज करवाने में ऐसे तो बोल रहा था कि ऑनलाइन कीजिए लेकिन ऑनलाइन में काफी टाइम लग रहा था दो महिने का वह ले भईया अब दो महिने में तो मेरा सारा काम खराब हो जाएगा तो फिर उनसे रिक्वेस्ट किये हम लो तो पन गया हो गया काम अब एक सप्ता लगेगा ते बहुत जाएगा उमार का थोड़ा सा अच्छा रहा उमार एफिट मिला आज लगा कि हाँ रिटार्वेंट अपयादा है लेके समय से पहले नहीं समय पर रीटार्मेंट हो तो उसका फैदा वेनिफिट हो उचा सकते हैं दो चलते हैं अब हर अबं चलते हैं भूख लगी बहुत जोट से यह बहुत टेंसन था कि और जिद करवाना आज़ एकडिन करवाना बहूत फील होता है । अपना घर का इसी टाइम में अपना अपनेंट प्रमानिंट ऐड्रेस का जो अपनेंट एड्रेस का बहूत फील होता है कि अपना घर रहता तो आज ये सही का गया कि दरदर भटकना तो ये किराय के मकान में तो दरदर भटक रहे हैं कोई कागाज अगर जरूरत पड़ती है तो उसके लिए भी दरदर भटक रहे हैं तो चलिए हमिश कीजिए आज लोट करके काम हो गया पूरा काम हो गया अब लगी भूख चलिए तो आज खाने में मैं पकोडी बना रही हूं मिर्ची पकोडी भैगन गोबी और घिया कि और ये दाल चड़ा दिये एक तरफ एक तरफ दूद चड़ा हुआ है फिर चावल बन कामें जाएंगे और खाना खाएंगे जावल हम अभी चड़ा होगी पिर चावल और रुदधा जोनों सेपरेटर मिदा हुआ अच्छा रोटी बना हुआ है अच्छा वहाँ वाला वाल बैंस अबना बी कि तो चावल और मॉलोग वाला कुकर काम आ रहा है सेपरेटर बहे के आजा किसी चीशा ने रही और फाय बोलता है को था लुब टार है कोई बोलते हैं यह बैगन का निकल गया काफी कहारी होता है यह मिर्ची का भरवा बना देए हूं मिर्ची में भरने के लिए आलू मैं इसके रखी हूं इसमें थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे थोड़ा सा अमचुर डालेंगे नमक रहेगा और फिर इसको फ्राइ करेंगे खाली भी भर सकते हैं बेशन लगा के भर सकते हैं लेकिन थोड़ा सा इसे डाल देने पर अच्छा लगता है आलू भर के बना के देखिए कभी आलू भर के मिर्ची के पकोड़े में अच्छा लगता है खाने में तो यह गोवी का गीला पुलते हैं लॉके दाली हो गया देधी बहुत आराम रहता है सब सुल्प में जाता है खाते हैं और वीडियो को यही ऐं करते हैं कि खाना खाने के बाद मुझे पूरस नहीं रहेगा ज Sport अए तर के टिर दो दो भाद सुभास है मंलो कि खाना खाने के बाद चाय गोल चाय गोल नदे ए जा है जे डाइन ठीच यह वीडियो करते हैं अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब शरूर किजिए का सब्सक्राइब के बगल में एक बेल का एकन है उसको भी जनूर दबादी जिएगा अगर वह गंटी नहीं दबाएंगे तो यह टेटी वियर नहीं मिलेगा अगर नहीं ब्लॉग में नए तरीके से नए अंदाज में ओके बाइब बाइब गुट नाइट